बच्चे को कब तक ब्रेस्ट फीडिंग करानी चाहिए, माँ को कब तक बच्चों को अपना ही दूध पिलाना चाहिए, इसके बारे में मॉडर्न साइंस क्या कहता है ज़रूर सुनिए। आज के वीडियो में आपकी ये कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगी और हाँ, मदर्स को ये भी कंफर्म हो जाएगा कि आखिर उन्हें ब्रेस्ट फीडिंग करानी कब तक चाहिए। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके बारे में फीमेल्स घबराती हैं कि ब्रेस्ट फीडिंग अगर ज़्यादा दिन तक कराएं तो फिर बच्चे के हेल्थ में ज़्यादा बेनिफिट होगा या फिर उसे ज़्यादा पोषक तत्व मिलेंगे। ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिसे आप नहीं जानती और आप अपने बच्चे को ज़्यादा टाइम तक दूध पिलाती हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कब तक और कितना मिल्क यानी ब्रेस्ट फीडिंग करानी चाहिए। कम से कम सिक्स मंथ तक तो सिर्फ आपको माँ का ही दूध देना चाहिए। उसके बाद छः महीने के बाद आपको कुछ सॉलिड फूड्स भी देने चाहिए जैसे कि डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं। इसके बाद आपको एक साल या दो साल तक, जब तक कि आपके बच्चे की ग्रोथ नहीं होती, नॉर्मली लोग ये करते हैं कि कहते हैं कि ज़्यादा टाइम तक अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग कराते हैं तो बच्चा ज़्यादा हेल्दी होगा, बट ये बिल्कुल ही गलत है। ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि कुछ समय के बाद जैसे ही वो बाहर का खाना यानी कि सॉलिड फूड्स लेने लगता है, वैसे ही बच्चे में वो ज़रूरी मिनरल्स और ज़रूरी विटामिन प्रोड्यूस होने लगते हैं जो उसे मिल्क से मिलते थे। तो अगर आप फिर से उसे ज़्यादा मात्रा में ब्रेस्ट फीडिंग कराएंगे तो वो उसके हेल्थ के लिए नुकसानदायक ही होगा। एक स्टडी के अकॉर्डिंग ये देखा गया है कि जनरली एक दिन में 750 एम एल ही मिल्क प्रोड्यूस होता है, माँ का दूध इससे ज़्यादा होता नहीं है। और कई बार औरतों को ये समस्याएं हो जाती हैं कि ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस होने से उनके ब्रेस्ट में सैगीनेस और बहुत सारी ऐसी जो है प्रॉब्लम्स उनको होने लगती है। तो क्या करें, अगर 750 एम एल से ज़्यादा प्रोड्यूस होता है मिल्क तो आप अपनी डाइट पे सुधार करें। आप वो चीज़ें बिल्कुल ना खाएं जो मिल्क प्रोड्यूस में सहायक होती है, हेल्प करती हैं, जैसे कि ब्रोकली, अनाज, वैसे अनाज, दालें जो मिल्क प्रोड्यूस करते हैं जैसे कि छोले हो गए, राजमा हो गए और सोया फूड्स। बाहर का कोई भी ऐसा खाना या ऑयली फूड आप बिल्कुल ना खाएं। आपको शायद पता नहीं है कि कई बार फीमेल्स वो ऐसी चीज़ें खा जाती हैं जिसका अब उसके बच्चों पर काफ़ी सेहत बुरा इफ़ेक्ट पड़ता है और फीमेल्स उससे अनजान रहती हैं और बाहर की चीज़ें तरह तरह की खाती रहती हैं। आपको ये भी बात बता दूं कि अगर आप शराब, अल्कोहल जैसे कोई भी ऐसी चीज़ें खाते हैं तो उससे जो मिल्क आपका प्रोड्यूस होता है आपके बच्चे तक वो अल्कोहल पहुंचता है मिल्क के थ्रू, तो आप बिल्कुल भी शराब ना पिएं। शुगर की जगह आप गुड़ का इस्तेमाल करें, यह आपकी सेहत सेहत के लिए और आपके बच्चे की सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होगा। बहुत सारे फीमेल्स ब्रेस्ट फीडिंग नहीं कराना चाहती, तो आपको बता दूं कि अगर आप एक साल तक ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करवाते हैं तो आपके ब्रेस्ट में वो फैट जम जाएगा।
जिसकी वजह से आपके ब्रेस्ट में गांठें भी हो सकती है, आपके ब्रेस्ट में पेन भी हो सकता है, तो और आपकी जो ब्रेस्ट में जो नर्व्स है उनमें ब्लॉकेज भी हो जाएगी। तो उम्मीद है कि आप ये सब नहीं चाहती, इसलिए कंटिन्यूसली एक साल तक तो आपको ब्रेस्ट फीडिंग करानी है। इस वीडियो से आपको जो भी जानकारी मिली, कैसी लगी, प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर लिखना। Thank you so much. Video को लाइक करना ना भूलना।